तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो भी इंटरेस्टिंग रहने वाली है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड जिसको भी यार ई स्पोर्ट्स कम्युनिटी से अपडेटेड रहना है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर से ऑन कर लेना। तो हमारी फर्स्ट अपडेट निकल कर आती है राइट टू एस को लेके। तो आप लोगों को भी पता ही है कुछ टाइम पहले हमारे को उनका जो फेयरवेल पोस्ट है वो वेलोसिटी पे देखने को मिला था एंड उन्होंने फाइनली ज्वाइन कर लिया रेवेनेंट ई स्पोर्ट्स को एंड वो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो ओजी के ओनर है उनसे काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, तो उनसे पूछा गया था how do you plan on making OG profitable. तो इस पे उन्होंने रिप्लाई करते हुए बोला था we are almost profitable, maybe three more months and we will be making some money month on month and all thanks to my lifeline. वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद उनसे पूछा गया था कि when do we see all the OG teams competing on international level, any date. And इस पे उन्होंने रिप्लाई करते हुए बोला था that's the goal, won't stop until we reach there, we have played FFAC, qualified for world series in Free Fire, played Pokemon Unite in London, played Epic Elite and missed Riyadh PMWI by one point. And वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। काफ़ी लोग उनसे पूछ रहे थे कि BGMI कब आएगा, तो इस पे उन्होंने रिप्लाई करते हुए बोला था BGMI मार्च से पहले आएगा और जब गेम आएगा तो OG hashtag one रहेगी एंड वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख लो। एंड इसके बाद काफ़ी लोग उनसे डोटा 2 की टीम के बारे में भी पूछ रहे थे, तो इस पे उन्होंने रिप्लाई करते हुए क्या लिखा वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म के बारे में जिसका नाम है बीसी गेम्स, जिसमें काफ़ी सारे गेम्स हैं जैसे क्रैश, डाइस, कॉइन फ्लिप जैसे बहुत सारे गेम। एंड मैं आप लोगों को डाइस वाला गेम खेल के दिखाता हूँ एंड आप लोग भी देख सकते हैं मैंने लिमिट को सेट किया एंड इसके बाद रोल किया एंड अगर मेरी प्रेडिक्शन सही होती है तो मैं विन करने वाला हूँ एंड विनिंग अमाउंट को मैं ईजिली विड्रॉ भी कर सकता हूँ। तो जल्दी जाओ डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में पिन आप लोगों को लिंक मिल जाएगा एंड आप लोगों को मिल सकता है ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स तक का साइन अप रिवॉर्ड्स। एंड अगर आप लोग मेरा प्रोमो कोड यूज करते हैं गेम एक्स तो आप लोगों को मिलने वाला है थ्री हंड्रेड परसेंट का बोनस। तो जल्दी जाओ यार बीसी गेम्स को जाकर आप लोग ट्राई कर सकते हैं। तो एंड इसके बाद जो scout है उन्होंने कुछ हिंट्स वगैरह दिए थे कि मे बी हमारे को s8ul का एक LAN event देखने को मिल सकता है एंड वो वाली क्लिप आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं।
ब्रो बाकी जो क्रिएटर्स है उन लोगों को अगले महीने हम लोग लेंगे, अगले महीने को इवेंट कराएंगे। तो इमेजिन करो ब्रो, ये जो हुआ आज, इसी को हम लोग लैंड पे कन्वर्ट करते हैं। अगर होता है इन केस इन फ्यूचर जाके हम लोग को परमिशंस मिलते हैं और हम लोग उतना अफोर्ड करते हैं और एक लैंड करते हैं S A twelve edition Valorant invitational, it's gonna be insane.
And इसके बाद आप लोगों को भी पता ही है इंडिया में ई स्पोर्ट्स को भी रिकॉग्निशन मिल गई है। एंड इसी के ऊपर हमारे को क्राफ्टन के ऑफिशियल्स का रिप्लाई देखने को मिला, तो उन्होंने लिखा था this is path breaking move by the government and we are delighted to see the recognition given to e sports as a part of multi sports event by government of India.
It's a test. This official acknowledgement will go a long way in boosting job creations, creating new business opportunities and opening new avenues for the youth to realize their potential. We look forward to seeing esports further integrated in competitive gaming. We as a Krafton are confident to play our part in furthering the vision of the thriving gaming ecosystem in India. And इसके बाद जो जी फाड़ है उन्होंने एक स्टोरी लगाई थी जिसमें उन्होंने लिखा था one of the guy who is responsible for recognition of e sports in India. And इसमें हमारे को जो ईशान भाई हैं उनका एक इंटरव्यू देखने को मिला इकोनॉमिक टाइम्स के साथ, एंड वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद आप लोगों को भी पता ही है जो jonathan है वो नॉमिनेट हुए थे e sports mobile player of the year के लिए। एंड इसमें उनकी सेकंड प्लेस रही है एंड उनकी अनाउंसमेंट आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड मैंने आप लोगों को काफ़ी टाइम पहले बता दिया था कि जो 420 ओपी हैं वो ज्वाइन करने वाली हैं godlike को, तो फाइनली हमारे को उनकी अनाउंसमेंट देखने को मिली एंड वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख लो। एंड इसके बाद जो रुशिंद्र सर है उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ों पे अपडेट दी थी एंड उन्होंने कोरिया बूट कैंप के बारे में बात करी एंड जो भी प्लेयर कोरिया जा चुके हैं उनके बारे में भी बात करी एंड बाकी सब प्लेयर्स क्यों नहीं गए हैं जो कि अभी इंडिया में, इसका भी रीज़न उन्होंने बताया था, तो उनकी वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
How many players are in Korea? Except for Rossi, Golu and Monnier, everyone else is in South Korea right now. Monnier will be getting there shortly. Rossi, Golu, Vatsal और मेरा, हम चारों का पहले ब्राजील का वीजा होगा, फिर कोरिया का वीजा होगा, फिर हम जाएंगे। मैनेजमेंट वैसे कौन-कौन कोरिया जाने वाला है? सब। Who is managing players in South Korea? We have an entire team there, guys. We have almost 8 people in Korea right now. How's practice going on? Good, decent, bad? Considering how hell logistics has been, I would say practice is going on decent. We need to change that to good, but that can only happen when everyone is in the same place, and I don't think we'll have enough time before Brazil. It's just, unfortunately, that's just the situation that we're in. हमारे हाथ में नहीं है, so कुछ नहीं कर सकते. So Spin has officially reached Korea as well. हमारा कोरिया में pop-up boot camp setup हो चुका है. Uh, unfortunately, I can't share pictures because we're saving it all for content. आप लोग को अभी लीक्स नहीं देना चाहता मैं, बट हमारा वहाँ सेटअप हो चुका है. Like I said, we have about 8 people in Korea right now as we speak. So all the hype about training Indian players with imports at the same place feels like an L now, bro. Visas. हमारे जो दो प्लेयर्स जिनको शॉर्टलिस्ट किया है उनका ही वीजा नहीं हो रहा है, बाकी तीनों का तो दूर की बात है. But like I said, what people are not realizing, this is not about Brazil event. We have gotten into franchising for the next how many ever years. It's a perpetual contract. 8-10 साल तो minimum, like League of Legends का भी 10 साल हुआ है, 8-10 साल तो you're going to see us here only ना, हम लोग कहीं नहीं जा रहे.
Brazil event is happening now. उसके बाद the regular season begins in Korea. For us, the year starts once the regular season starts. So हमारी जर्नी अभी शुरू हो रही है। We are going to set up a boot camp there, training facility there, have players from India go to Korea, learn, have the knowledge share, bring that back to India. All that is going to take time. No one said it's going to happen in one week or one month or this year or within December. Our goal is to set everyone up long term and we will ensure that everyone has a place long term. हम लोग कहीं नहीं जा रहे। बट ब्राजील अभी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये थर्ड फेब या फोर्थ फेब या whatever first week of Feb तक we have to be in Brazil because second week of Feb में इवेंट शुरू हो रहा है। एक हफ्ते पहले तो मिनिमम जाना ही पड़ेगा, hopefully, I hope. So we have to ensure that we are ready and there. Korea में साइड बाय साइड सब सेटअप होते रहेगा for the rest of the team. So कोई जी छोड़ के नहीं जा रहा, सब यहाँ ही है। We are all going to continue working towards this in the regular season. Brazil के लिए अभी जितना कर सकते कर रहे हैं।
तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो निकल कर आती है TSM को लेके। तो आप लोगों को भी पता ही है उसके अंदर हमारे को एक प्लेयर खेलते हुए दिखाई दिए थे जिनका नाम था संडे। एंड काफ़ी लोगों को ये लग रहा था कि वो सेंसे हैं, बट मेरे को जहाँ तक पता लगा है वो सेंसे नहीं है एंड वो कोई और प्लेयर है एंड उनके बारे में मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बस गाइस यार अभी के लिए मेरे पास इतनी ही न्यूज़ थी एंड आगे कोई और अपडेट मिलेगी तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना।